अब यूपी की खबरें देखे भी, खबरें पढ़े भी काम बदलने से कहां फायदा कोई, वो सबका भला काम कोई ऐसा करें आबा पानिय एकलेश यादव जी और तमाम इससे पहले के जो लोग आए उन्होंने भी सरकारें चलाई हैं लेकिन नाम बदलने का काम नहीं किया कोई हाथ भी न मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से, ये नए मिजाज का सहर है, जरा फासले से मिला करो जी हाँ, हम बात कर रहे हैं वो सिराजहिंद जोनपूर की, जिसका इतिहास तो सैकड़ों साल पुराना है हाँ, मिजाज जरूर कुछ बदले हैं, और उस बदलने का कारण भी है, कि जो जीलों के नाम बदल रहे हैं हम इस समय मौजूद हैं जोनपूर के अटाला मस्जीद पर, हम बात करते हैं यहां के अलप संख्यकों से कि पूरे परदेश में जो नाम बदलने का जीलों के करम शुरू हुआ है, जोनपूर जीले का नाम भी भाजपा के विधायक दिनेश चोधरी ने यमदगनी पूरम रखने का प्रस्ताव मुख मंतरी जी को भेजा है हम बात करते हैं यहां लोगों से उनकी क्या राह है, आप अपना नाम बता है, मैं साजी दलीम सबसत दल का नेता पर्तिपच जोनपूर, मैं मानी तिनेश चोधरी से कहना चाहता हूँ, मेरा यह संदेश है, कि हमें तो जगदमनी पूरंग से भी प्यार है, हमें जोनपूर टॉइड़ों यहां की तहजीब देकने आते हैं, यहां की तहजीब देखने आते हैं, हमारी सचसे पनी मतला सी है यहां की मंदिर इनका आप नाम बदल के कत्तवी देशित में काम नहीं कर रहा है और आखरी बात है सर मेरी कि यह पिक्चर का आखरी सीन चल रहा है यह हर चीज में फेल कोई काम नहीं किया साथ साल के बानार से लेकि जोनपूर का सड़क बन रही है आज तक वो रोट तयार रहे होगा यह हर चीज़ में फेल है तो यह उल्जाने की कोजिद कर रहा है बागी इनका कोई मकसद नहीं हम बात करते हैं आप अब दरसल नाम बदलने की जो एक रस में चल चुकी है वह मैं अपने शेर से इस ब नाम बदलने से कहां फाइदा कोई हो सबका भला काम कोई ऐसा करें आबा तो ऐसा काम हो सरकार का काम होता है समस्या का समधान नकि समस्या पाइदा करना आप नाम बदल के समस्या पाइदा कर रहे हैं समस्या खत्म नहीं करना और इस नाम बदलने से किसी का घर जिस मौलम प पड़ेगा हम बहुत खुश होते इस नाम बदलने से अगर किसी गरीब को रोटी मिल जाती इस नाम बदलने से किसी की अधूरी पढ़ाई पूरी हो जाती इस नाम बदलने से या किसी तरह का समाज का कोई भला हो जाता तो हम बहुत खुश थे इस नाम बदलने से और सिर्फ अप्रनाम की सियासत काम से दूर रहकर इसको पसंद नहीं क्या जा सकता है यह थे सायर अकरम जोनपुरी साफ जिन्हों ने अपने सेरो सायरी कमाध्यम से बता है अब हम बात करते हैं चलते हैं अगले कड़ी में अपना नाम मेरा नाम कमालुद्दीन अंसारी मैं नगर अध् जो हमारे किराकत के विधायक हैं उनको भी सोचना चाहिए कि उन्होंने अपनी विधान सभा में क्या कारिक किया उस कारियों को देखते हुए ना कि गरीबों को कोई संसाधन मिल रहा है ना विध्यार्तियों को ना बेरोजगारों को रोजगार मिल रहा है आज देख लिज कोई पढ़ाई का वो नहीं है और यहां पर नाम बदलने में क्या है नाम बदलेंगे सिर्फ नाम बदलने से ही सरकार का काम नहीं चलेगा अब जनता के अंदर करांती परदा हो रही है और इस तरह नाम बदलने से जो पैसा सरकार का यानि हमारा खर्च होगा इसका जवाब द मैं पेशे से ब्यापारी हूं एक शेर है कि जो पानी से नहाते हैं वो लिवास बदलते हैं जो पसीने से नहाते हैं वो इतिहास बदलते हैं तो यह पानी से नहाने वाले लिवास बदलने का काम कर रहे हैं मानि अखलेश यादव जी और तमाम इससे पहले के जो लोग आए उ साशन रहा है सीतापूर था रामपूर रामपूर रहा नाम बदण करके यह संदेश देने का am सरकारों नहीं किया चुकि भारती जनता पार्टी के पास को इतिहास नहीं है काम करने का और वह इनहीं मुद्दों में उल्धा करके भूरूवी करके वोट लेता चाहते हैं आगामी चुनाओं को देखते हुए यह सब मुद्दे उचाले जा रहा है या जिन जगों का नाम बदला गया है अभी आयोध्या में नाम बदला गया वहां पंचायत के एलक्षन में भारती जन्ता पार्टी की जमानत जब्थ हो गई है प्रियाग राज में नाम जमानत जब्थ हो गई है खुद काशी के अंदर जमानत जब्थ हो गई है तो नाम बदलने से भी उनको उनका परिणाम नहीं मिल पा रहा है लेकिन वह वक्त वक्त पर भावना भड़का करके वोट लेने का काम करना चाहते हैं आगामी पिछले दो हजार इकीस में लगबख छे राजियों का चुनाओं है उन चुनाओं को देखते हुए भारती जनता पार्टी इस तरह के मुद्दे उठा रही है जबकि जौनपूर का इक इतिहास रहा है यहां पर गयासुद्दीन तुगलक का जो लड़का था मुहम्मद बिन इस शहर को बसाया था 1369 में और उन्होंने उन्हीं के इसमृति में ये इसका नाम जुनापूर रखा था उनका नाम जौनापूर था उन्हीं के नाम पर विगड़ते विगड़ते जौनपूर हो गया नाम बदलने से कोई दिक्कत नहीं है यहम्दंगनी रिशी की जो तप हमारे समझ से कोई जनता का कल्यार नहीं होगा जैसा कि अभी हमसे पहले वी अकरम शाब ने कहा कि अगर नाम बदलने से किसी का मकान बन जाए किसी की रोजी रोटी लग जाए तो ऐसा काम मुकमंत्री जी को करना चाहिए चुकि कराकत विदान सभा से उनकी जमानत जब्त ह होने वाली है तो वह भी इस तरह का मुद्दा उठा करके भावनात्मक मुद्डे को ला करके धुरूवी करड़ का काम करने जा रहे हैं लेकिन आप कोई धुरूवी करड़ चलेगा नहीं अब हम बात करते हैं अगले आप बताएं सामत हैं जो कि अपना कहा है कि नाम बदल इस इस पर कोई अतराज नहीं है कि नाम बदला जाये किन साथी इन्हें यह है कि नाम बदलने के पेट की भूप की भूप मिट सकती है नाम बदलने से क्या बेरोजगारी दूर हो सकती है ये थे इनकी अपनी पीड़ा जौनपूर से राजकुमार सिंग यूपी तक